दोस्तों, आज हम अन्बोक्सिंग करेंगे डॉक्टर कॉम के एक USB एडाप्टर की, इसको आप USB हब भी बोल सकते हैं, ये टाइप C वाला है, आप इसको मैक में भी यूज़ कर सकते हैं, तो अगर आप ये लेने का सोचने हैं, तो पहले ये वीडियो देख लीजिए, इसके और कौनस आपको पता चल जाएंगे, उसके बाद अगर आप ये लेंगे, तो बिल्कुल से आपको असानी होगी, कि ये क्या आपको लेना चाहिए, ये नहीं लेना चाहिए, तो वो सब कुछ मैं डीटेल में बताऊंगा, आफ्टर दिस इंट्रो, आपके साथ जरूर से इसा हुआ होगा, कि यार आपको कई ने कई पेंड्राइव एक्स्टा लगाने के जुरूत पड़ी होगी, और आपके लेप्टॉप में पोर्ट ही नहीं होगे, आपके लेप्टॉप में आजकल जो है, वो बहुत यूएस्बी पोर्ट जो हैं, वो क यूएस्बी जो पोर्ट होते हैं, वो कम बढ़ जाते हैं, तो फिर हम भूंड़ते हैं कि कोई USB जो एडप्टर आते हैं, या फिर जैसे हब आते हैं, वो हम यूज़ कर लें, या फिर अगर आप Macbook यूज़ करते हैं, Macbook Air या Macbook Pro, तो उसमें तो पोर्ट आते ही नहीं है, तो उसमें आपको क्या लगता है, उसमें USB Type-C आता है, तो Type-C के थुरू आप इसमें adapter लगा कि काफी सारे लगा-लग SD card का option आपको मिल जाता है इसमें, आप USB port में pen drive अगेरा लगा सकते हैं, तो वो आप use कर सकते हैं, तो आप ये सोच रहे होंगे कि यार ये कौन सा best रहेगा, या फिर आप ये आपने अल्रेडी देख लिया होगा, इसके review के लिए आप इस वीडियो पर आए होंगे, तो दोनों ही condition में आप ये वीडियो पूरा देख लीजे, अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे, तो आपको इसके pros और cons पता चल जाएंगे, पहले हम इसकी unboxing करेंगे, उसके बाद में इसको थोड़ा सा discuss करूँगा, कि ये अच्छा रहेगा, ये नहीं रहेगा, कौन सी condition में अच्छा रहेगा, क्यों आप लेना चाह रहे हैं, अगर आपकी need इसमें fulfill हो रही है, तो आप ये ले सकते हैं, अदर्वाइस काफी सारे और भी यहाँ पर इससे कम rate में अवेलेबल है, तो वो सारे में अगर आपको ये लेना है, तो उसका description में लिंक दे दूँगा, और इससे कम rate में जो अवेलेबल है, अगर आपकी need के according आप ले रहे हैं, और यहाँ पर यह जो normal baking है, इसके बलाव हम बात करें यहाँ पर इसको अंदर से निकालते हैं, तो इस तरह कुछ हमें देखने को मलता है, यह box जो है वो बेकार इसको उमफेक देते हैं, और यह जो यहाँ पर आपको देखने को मलता है, इसके उपर प्लास्टिक रेप प्लास्टिक रेप लगा देते हैं, और फिर इसको उपन करते हैं, तो अगर इसा उपन कर लिया है, तो क्या होता है, कई बार वो जो है वो रिटन करते हैं, तो जब रिटन करते हैं, तो यह पनी नहीं होती है, इसके उपर और फिर क्या करते हैं, जिसे आपको इस तरह से पर मिलता है तो यह समझ दीजेगा कि आपको इस तरह का कुछ किसी ने ओर्डर किया और उसको पसंद ने आया उसने रिटर्ण किया और वो प्रोड़क्ट जो आपको मिला है तो इससे बूझ जो है वो प्लास्टिक रेप आपको देखने हो ले कई बार क्या होता है कर लेते हैं और इस तरह से कुछ यह उपन होता है यह निकालने की जरूत नहीं थी और फिर्बी स्टेग धियोँ करते है और यह ऑ्याइदा स्पीड वाली होती मितलब एक नॉर्मल के सब्सक्राइब काथ f puck असिद लिच इंग ऊपर वाली उत है उतलब यória कि 250 आवनिता 43 मतलब उससे थोड़ा सा ही करम है, 19-20 का फरक है, इस तरह से हमें देखने को मिलता है, और हम यहां पर इंपूट और पूट की बात करें, तो 3 हमें USB पोर्ट यहां पर देखने को मिलते हैं, उसके अलावा यहां बात करें कि एक LAN port हमें देखने को मिलता है, अब LAN port काफी यूस का यूज करना है, तो एक HDMI port हमें देखने कोलता है, हमें HDMI में आप इसप्ले कने कर सकते हैं, 4K तक कर देखने कोलता है, 4k तक आप यहां एक थे दूसरी डिस्प्ले आप कनेक कर सकते हैं, उसके अलावा सबसे main यहां पर SD कार्ट का सप्लोट, SD कार्ट आप बड़ी भी लग क्षिति के को मिलती है थो यह जो डेटा रांसफर हो रहा है यह हो रहा है जिस्टम से पैन्राइब में पैंडराइब लगिंग विए डारेक्ट ही हमारी यूस्बी हप में जिसके आप देख पा रहें यहां पर और यह पेंडराइब जो है यह 2.0 वाली पैंडराइब नहीं यह 3.0 port में नहीं लगी है, मतलब कि यह pen drive भी 2.0 की है, port कोई सा भी हो, इसमें सारे port 3.0 होके है, pen drive 2.0 की है, इसलिए जो speed मिल रही है, हमें 4-5 Mbps की speed मिल रही है, जो कि इसके हिसाब से यह pen drive भी उतनी ही support कर पाती है, इसलिए इतनी ही speed यहां पर देखने को मिल रही है, और इस तरह के कुछ speed देखने को मिलती है, दोनों तरफ की में बता दिये, और अब हम देखेंगे यहां पर SD card की speed, क्योंकि हम नॉर्मली जो है वो या तो pen drive की use करेंगे इसमें, और या फिर हम SD card का use करेंगे, तो SD card की speed आप देखने को मिलती है, तो अब देखें, यहां पर मै SD card से अपने system में copy कर रहा हूं, और जो हम pen drive से copy कर रहे थे उससे तो थोड़ी जादा ही speed मिल रही है, उसमें 25 Mbps मिल रही थी, इसमें 30-32 Mbps speed देखने को मिल रही है, और यह हम SD card से copy कर रहे है, यह SD card से हम copy कर रहे है, हमारे system में SSD में, इसमें constant speed मिल रही है, वो भी 32 Mbps की अब देखें, यहाँ पर में same file थी, वो copy कर रहा हूं, अपनी SD card में, यह देखें, यहाँ पर SD card लगी हुई है, और कुछ अजीब और गरीब speed हमें देखने को मिल रही है, यहाँ पर, full जाता है, यह 24-25 Mbps तक, यह देखें, और फिर नीचा आ जाता है, down, फिर जाता है 24- 25-25 Mbps तक, फिर नीचा आ जाता है, down, उसी तरह से copy चल रहा है, और 45 second और लगेंगे, पूरी file को copy होने में, इस तरह की कुछ हमें speed देखने को मिलती है, data transfer की, और मेरे एसाब से build quality जो है, वो काफी अच्छी इसकी देखने को मिलेगी, यह easily crack नहीं होने वाला, काफी जारे रूपे वाला product, बट यह आपको 600 रूपे में discount में मिल रहा है, आप discount कहा मिला है, वो में वीडियो के आखरी में बता दूँगा, जब हम इसका actual review करेंगे, डॉक्टर कॉम के product काफी अच्छे आते हैं, मैं इसका already है की UPS यूज़ कर रहा हूँ, जो की router के लिए UPS है, उसक एक वीक से मैं यूज़ कर रहा हूँ, काफी सारे data transfer किया है मैंने इसमें से, तो यहां तक मैं बात करूँ data transfer speed की, तो मेरे पास SSD है, क्योंकि कही बार ऐसा होता है, कि इसकी speed तो होती है, जो adapter हम लाते है, जो उसकी speed तो होती है data transfer की, बट हम उसको hard drive में copy कर रहे होते हैं, त तो जो hard drive होती है, उसी की speed नहीं होती है, तो फिर यह क्या speed देगा आपको, तो बहुत सारी condition होती है, तो वो सारी condition में मैंने लगा कि देखा, लगबग अगर आप hard drive में copy कर रहे हैं, तो लगबग वही time लगेगा, जितना नॉर्मल एक pen drive में से आपको copy करने में time लगता है बट यहां पर अगर आप कोई NVMe SSD में data transfer कर रहे हैं, और इसमें लिखा है कि यह 1GBPS वाला है, तो 1GB का data really में क्या transfer कर पाएगा, इसा बिलकुल भी नहीं है, 1GB मतलब कि इसमें होता है 100MPS, अगर आप normally इसको लगा के use करेंगे आपके normal type C port में, अब type C भी काफी अलग अलग Thunderboard वाला type C आता है, एक normal type C आता है, normal type C वो होता है जिसमें 100MPS के आप data transfer कर सकते हैं, अगर 100MPS में भी data transfer हो रहा है आपका, तो काफी अच्छी speed है, मतलब आप सोचकी देखिए 100MB per second आपका data transfer हो रहा है, तो 1GB transfer होने में 10 second लगेंगे, तो इस तरह का कुछ आपर speed आपको दे 100MBPS की speed मिलेगी, normally अगर आप data transfer करेंगे तो, और अगर आपके system में ही support नहीं करता है, वो आपका port ही 100MBPS वाला है, तो 100 मतलब की उसमें होता है 10MBPS, तो फिर वहाँ पर वो slow ही data transfer करेगा, तो अगर आप old system use करते हैं, तो उसमें definitely आपका data transfer slow ही होगा, यहाँ पर अगर आप mainly SD card के लिए ले रहे हैं, कि आपको, आप camera use करते हैं, और उसमें से आपको data transfer करना है, आपके laptop में port नहीं है, या फिर वो कराब हो गया है, SD card का slot जो है, तो फिर आप यह वाला लेंगे, तो यहाँ पर आप वो लेंगे, तो उसमें जो data transfer होगा, वो mainly आपका जो adapter आता है, वो भी उस पर भी depend करेगा, कि क्या वो really में इतना data transfer करने की capable है, या नहीं है, अगर वो adapter, जो normally adapter की बात करें, वो ही capable नहीं है, तो फिर यह भी कुछ नहीं कर सकता, और आपका system भी कुछ नहीं कर सकता, तो यहाँ पर mainly जो है, सभी factor पर depend करता है, कि आपका data transfer की speed होगी, वो कैस होगी, सारे सब कुछ अगर 1GBPS वाले हैं, आपका system भी 1GBPS से speed से data ले सकता है, आपकी SD card जो है, वो भी आपका data ले सकता है, उस दे सकता है, या ले सकता है 1GBPS की speed से, और ये भी आपने इस तरह का लिया है, तो अच्छे से data transfer हो पाएगा 100MPS से full आपको speed मिलेगी, अगर ती tools का use कर सकते हैं, और आपको जो user manual है उसमें भी देख सकते हैं, या फिर जो भी आपका system ले रहे हैं, उसमें आप देख सकते हैं कि क्या ये port या फिर ये device है, वो इतना data transfer करने के लिए capable है या नहीं, तीनों में से या 4ों में से कोई भी अगर data transfer करने के लिए capable नहीं है, तो तो बस यही इसके प्रोज और कौन से और कुछ भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर इसमें कुछ ही नहीं, नॉर्मल सा है, मैंने अन्बॉक्सिंग के टाइप आपको बता दिया है, कि किस तरह से इसमें क्या-क्या आपको फीचर्स मिलते हैं, अगर अन्बॉक्सिंग वीडियो नह मैंने इसका जो लिंक है वह अपने यहाँ पर टेलिगराम जो ग्रूप है, वाँप और वाँप है, वाँटसप ग्रूप है, हमारे वाँप भी डाला है, और हमारी एप है, भूलीट एप मोहाँ पर घाते ही रहते हैं, तो आपने कहीं पे भी अगर jarोओ नहीं किया, या ल हमारे ग्रूप में है तो इस तरह के ओफर्स के लिए आप सबसे लिए तो टेलिग्राम चैनल जोइन के लिए लूट एप इंस्ट्रोल करिए वहाँ पर इस तरह के ओफर्स आपको मिलते रहते हैं और अगर आपको अभी लेना है और आपको मतलब यही लेना है और नॉर्मल दोजार रुपे चलेगा तो उसमें भी आप ले सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है अगर आपको नॉर्मल का में आपको पता है कि हमारा सिस्टम अल्रेडी स्लो है उसमें यह जो पोर्ट है वो नॉर्मल स्पीड वाले ही है तो आप और भी सस्ते वा आप ले सकते हैं तो बस इस वीडियो में इतना ही मैंने सारे प्रोज और पॉन्स बता दी है अगर आपको फिर भी कोई कोश्चन है इससे रिलेटेड तो कमेंट सेश्टिन को आपके लिए कमेंट सेश्टन मुस्ट से पूसकते मैं जरू से उसका रिप्लाइं करूँगा आपके लिपने के पूरी को शुक्राँ को अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आकोन के साथ आ कि आगया आपको मिलते रहें देट्स और वर इस टाइम थैंक्स वाच